स्टूडेंट्स, अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है सिंथेसिस ऑफ आइबुप्रोफेन। हम देखते हैं कि आइबुप्रोफेन होता क्या है। सबसे पहले इसके यूज़ जान लेते हैं कि किसमें इसका यूज़ किया जाता है। Ibuprofen is used primarily to treat fever, mild to moderate pain. ठीक है, ये डेंटल पेन में यूज़ किया जाता है, हेडेक में, pain from kidney stone, kidney stone में भी उसके दर्द में इसका यूज़ किया जाता है जहाँ पर पेन होता है। ठीक है, ये जो है आइबुप्रोफेन है एक तरह का मेडिसिन है जिसका यूज़ बहुत तरह के पेन में किया जाता है, हेडेक में किया जाता है, डेंटल पेन में किया जाता है, दांत में जो दर्द होता है उसमें आइबुप्रोफेन का यूज़ किया जाता है। ठीक है, किडनी स्टोन में जब दर्द होता है तो उसमें भी यूज़ किया जाता है। अब इसका सिंथेसिस देखते हैं किस तरह से इसको बनाया जाता है, कौन-कौन से इसके लिए रीजेंट जो है यूज़ किया जाता है। ठीक है, सबसे पहले इसका कन्वेंशनल रूट देखते हैं। कन्वेंशनल रूट में क्या किया जाता है, आइसोब्यूटिल बेंजीन लिया जाता है। आइसोब्यूटिल बेंजीन, इसका जो फॉर्मूला है यहाँ पर आइसोब्यूटिल है और एक बेंजीन रिंग। ठीक है, चार कार्बन वाला यहाँ पर आइसोब्यूटाइल है। और उसके बाद इसका जो रिएक्शन है वो किसके, किससे कराया जाता है, एसिटिक एनहाइड्राइड से। ठीक है, एसिटिक एनहाइड्राइड से इसका रिएक्शन कराया जाता है। यहाँ पर कैटलिस्ट यूज़ किया जाता है एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड। ठीक है, जैसे ही एसिटिक एनहाइड्राइड का आइसोब्यूटिल बेंजीन के साथ रिएक्शन कराया जाता है तो क्या बनता है, यहाँ पर C H three C O H acetic acid यहाँ पर निकलता है। ठीक है, रिमूव होता है और यहाँ पर बनता है ये, यहाँ पर आइसोब्यूटाइल वाला बेंजीन रिंग और यहाँ पर C H three C double bond O जो है यहाँ पर जुड़ जाता है। ये जो ग्रुप है वो ऑर्थो डायरेक्टिंग रहता है, इसी वजह से ये आइसोब्यूटिल बेंजीन के ऑर्थो पोजीशन में जाकर जुड़ता है। अब इसका जो रिएक्शन है वो किससे कराया जाता है, क्लोरो एसिटिल एसिटिक एनहाइड्राइड से कराया जाता है। अब क्या होता है, यहाँ पर जो ऑक्सीजन है उसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, वो डायरेक्ट इस वाले कार्बन पर अटैक करता है और क्लोरीन जो है बहुत ही अच्छा लिविंग ग्रुप है, इसी वजह से जैसे ही ये कार्बन पर अटैक करता है ये बॉन्ड जो है टूट जाता है और क्लोरीन जो है रिलीज हो जाता है। ठीक है, फिर क्या बनता है ये कंपाउंड, ये आइसोब्यूटाइल वाला रिंग और यहाँ पर ये डायरेक्ट जो इस कार्बन से जुड़ा हुआ है ये कार्बन हो गया, ऑक्सीजन, ये H C H three C double bond O O C two H five. ठीक है, यहाँ पर जो ऑक्सीजन है वो त्रिकोणी वाला बनता है, क्योंकि ये जो कंपाउंड है वो बहुत ही ज़्यादा स्टेबल रहते हैं ऐसे फॉर्म में। ऑक्सीजन का ये ऐसे त्रिकोणी वाला ट्राई ट्रायंगल वाला बॉन्ड बनना बहुत ही ज़्यादा मेज़र करते हैं। ठीक है, इसी वजह से ऐसा बॉन्ड यहाँ पर देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर जो है बॉन्ड का ब्रेकिंग होता है, ऑक्सीजन जो है यहाँ से टूटता है और ये वाला ग्रुप जो है यहाँ से टूटकर बाहर निकल जाता है, रिमूव हो जाता है। तो क्या बचता है यहाँ पर, ये रिंग हो गया और C double bond O H C H three, क्योंकि ये जो है सी टू एच फाइव और ये वाला group O double bond O ये बाहर निकल जाता है और बचता सिर्फ क्या है, C double bond O H. ठीक है, अब क्या होता है यहाँ पर जो इसका जो रिएक्शन है वो किससे कराया जाता है, हाइड्रोक्सिल एमाइड से, N H two O H से। यहाँ से एच टू और इसके पास जो ऑक्सीजन है, ठीक है, एल्डिहाइड के पास जो ऑक्सीजन है ये एच टू ओ के फॉर्म में बाहर निकल जाता है, एक वाटर मॉलिक्यूल, और बचता क्या है, ये जो है इसके साथ डायरेक्टली अटैच हो जाता है तो बॉन्ड के थ्रू, और क्या बन जाता है, ये रिंग हो गया H C double bond N O H, ये वाला ग्रुप यहाँ पर जाके बॉन्ड बना लेते हैं। ठीक है, अब ये वाला जो ओ एच है और यहाँ पर का जो एच है वो दोनों ऐड होकर एच टू ओ मॉलिक्यूल के फॉर्म में बाहर निकल जाता है। बचता क्या है, साइनाइड। ठीक है, सी ट्रिपल बॉन्ड एन और यहाँ पर सी एच थ्री। अब इसका जो है हाइड्रोलिसिस कराया जाता है। हाइड्रोलिसिस कराने के बाद ये जो साइनाइड है वो किसमें बदल जाता है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप में, सी ओ ओ एच में, और इसी फार्मूले को क्या बोला जाता है, आइबुप्रोफेन। ठीक है, ये आइसोब्यूटाइल वाला रिंग है और उस पर ग्रुप आ जाता है। ये जब साइनाइड वाला जो ग्रुप है इसका जब हाइड्रोलिसिस कराया जाता है तो C O O H carboxylic group यहाँ पर जुड़ जाता है और इसी को क्या बोला जाता है, आइबुप्रोफेन। अब इसका ग्रीनर रूट देखते हैं। ग्रीनर रूट में क्या होता है, ये है क्या, आइसोब्यूटिल बेंजीन। इसका एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन कराते हैं एस एफ के प्रेजेंस में। तो वही ऑर्थो डायरेक्टिंग है वो ग्रुप, यहाँ पर जो C double bond O C H three है वो ऑर्थो डायरेक्टिंग रहता है, इसी वजह से यहाँ पर जाकर बाइंड हो जाता है और जो एसिटिक एसिड है वो बाहर निकल जाता है। अब इसका एच टू के प्रेजेंस में इसका रिएक्शन कराया जाता है। तो क्या होता है, ये जो डबल बॉन्ड ऑक्सीजन है वो एल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, एच टू के प्रेजेंस में जब इसका रिएक्शन कराया जाता है यहाँ पर, तो क्या होता है, ये ओ एच में बदल जाता है। अब इसका ऑक्सीडेशन होता है कार्बन मोनोऑक्साइड और पैलेडियम के प्रेजेंस में, तो ऑक्सीडेशन होकर क्या बन जाता है, ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप बना जाता है। ये जो एल्कोहल था वो कार्बोक्सिलिक ग्रुप में कन्वर्ट हो जाता है और इसी को क्या बोला जाता है, आइबुप्रोफेन। इस तरह से ये है ग्रीनर रूट और ये है कन्वेंशनल रूट। दोनों रूट के ज़रिए हम आइबुप्रोफेन के सिंथेसिस को अच्छे से समझ सकते हैं। ओके।